हेलो फ्रेंड्स विल्कम बैद की माई चैनल मैं बनाने वाली हूं मैंगो की आइसक्रीम कुलफी तो ठंडे का सौरी गर्मी का सीजन है तो कुछ ठंडा खाने में बहुत मसाता है तो कर लेते हैं इसको कट मैंगो को और आजकल मैंगो बहुत आसानी से मिल जा रहा है अगर्ण के लिए थोड़ा सा काजु बदाम ने कट कर लिया था चोटा-चोटा थोड़ा सा मैंने पूट लिया है तो यह डाल रहे हूं इसके उन्दर और साथ में डालेंगे आधा कप से भी कम दूद और यह डालेंगे इसके अंदर और अपने हिसाब से आपको जितना मीठा खाना है उस अबसे आफ में करेंगे सुगर तो मैं थोड़ा सा केसर भी करेंगे आप gloss के आढ़ तो थोड़ा सा नीदर से एड़ा कॉल्फी अच्छा लगता है तो तीन चमस मैंने आई अडले आई करना है अगर आप लोग के पास केसर हो तो थोड़ा सा केसर भीगो के एड़ करेंगे तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो मेरे पास नहीं है यह हमें इसमें कुछ नहीं आड़ करना है बस अब करेंगे इसको ग्रैंड आट करेंगे इसने बेट्र बना लिया है ऐस्कुर माने के बिल्कुल बेट्र होना चाहिए हुआ यह है बस आब इसको जमाने का बेश्टेमे ऐड़ करतें घाजो पिस्ता लिए हैं थोड़ा सा कट कर लिए हैं तो मैं फ्यूझ थोड़ा-उस्में आड़ करूँगे सक उसमे अब एड़ किया है लेकिन इसमें टेस्ट बहुत अच्छा आने वाला है कि अधिक कर लिया है तो बस अब इसको आड़ करेंगे यह मैंगो इसको पुरा फुल-फुल भरना है अब फुल भर चुका है तो थोड़ा थोड़ा सा काजू और पिस्ता का उपर से भी आपासर गानिश करेंगे अच्छा लगीगा तो पड़ा हुआ है तो एड़ कर लेते हैं इसमें क्या होगा तो अब डाल लेते हैं अब इसका पुल कर लेंगे रखकन बंद कर लेना है बंद टाइटली इदम आप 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 अब मैं इस कुलफी को ओवरनाइट क्लिए फ्रीजर में रखने वाली हूँ तो आठ से दस घंटे लग जाएंगे अच्छे से जमने के लिए तो बस अब इसको म डालते हैं फ्रीजर के अंदर तो अब आठ दस खंटे के बाद चेक कर लेंगे कि अच्छे से पुलफी जम गई है कि नहीं तो मैंने इस वे ओगर ने टर्खा हुआ था तो चेक कर लेते हैं नीचे से मैंने हलका से पानी में थोड़ी दिरत लिए रख दिया था मतलब फुस सेकंड के लिए तो नितालते हैं चेक करते हैं तो अच्छे से जमा हुआ है तो अच्छे से जम गए है वह जो मैंने काजू और पिस्ता डाला हुआ था उसका भी बहुत है अच्छा टेस्ट आने वाला है तो आप लोग भी घर पे बना के खा सकता है बहुत टेस्टी होता है वगर वीडियो पसंद आया हो तो प्रीज लाइक शेयर कोमेंट करें मिलते हैं इस वीडियो में बाइबाएबाएब